पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने Shambhu Border खोलने का आदेश दिया था। उसके खिलाफ हरियाणा सरकार Supreme Court में एसएलपी के लिए गई थी और उस एसएलपी पर सुनवाई हुई है। सुनवाई में Supreme Court ने कमेटी बनाने को कहा है, यथास्थिति जो रही है वो बनाने के लिए कह दिया। हमारे साथ हरियाणा के एडवोकेट जनरल बलदेव राज महाजन जी मौजूद हैं। महाजन साहब, एसएलपी भी आज सुनवाई हुई है, आपने अपना पक्ष रखा, एसजी तुषार मेहता पेश हुए, सरकारों ने अपनी बात की, पंजाब सरकार ने फाइनली अब ये कहा है कि Shambhu Border पर यथास्थिति बनाई जाए। ये कितना की इंपॉर्टेंट हो जाता है खासकर पंजाब हरियाणा हाईकोर्ट के आदेश के बाद?
ऐसे है क्योंकि पंजाब एंड हरियाणा हाई कोर्ट का ऑर्डर था कि Shambhu Border खोल दिया जाए, इसके खिलाफ एसएलपी Supreme Court में फाइल करी गई थी, क्योंकि अल्टीमेटली ये भी देखा जाना था अभी लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति जो है, फार्मर्स को दिल्ली जाने में कोई रोक नहीं है, रेल्स भी चल रही है, बसेस भी चल रही है, लेकिन जैसी स्थिति पहले देखा गया था कि ट्रैक्टर ट्रॉलीज मॉडिफाइड वर्जन्स के साथ जो सारे किसान बैठे थे, जो फार्मर्स थे, उससे लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति क्रिएट हो सकती है।
जी। हम्म। जी।
Shambhu Border से हटाने के बाद, खोलने के बाद हरियाणा के किसी और स्टेशन पे जाके या इवन दिल्ली बॉर्डर के पास जाके खड़े हो जाते तो स्थिति सेम रहने वाली थी। इसलिए Supreme Court के नोटिस में लाया गया कि मतलब ये लॉ एंड ऑर्डर की सिचुएशन है, उसके कारण यहाँ रुका गया। पहले भी ऐसे साल डेढ़ साल दो साल धरने चला रहा, बॉर्डर्स बंद रहे हैं, तो इसका कोई ना कोई प्रॉपर सोल्यूशन होना चाहिए था कि लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति दोबारा क्रिएट ना हो।
हम्म।
तो Supreme Court का ये कहना था भी ये सब चीज़ों का मसला जो है बातचीत से हल निकाला जाना चाहिए था।
जी।
तो Supreme Court में नोटिस में लाया गया भी इसमें पहले भी बातचीत के थ्रू किसान लीडर्स और सेंट्रल मिनिस्टर की बातचीत हुई है दो तीन दौर में, लेकिन उस समय रिजॉल्व नहीं हो पाया, तो इसलिए ये टसल कर रही है और इतनी देर Shambhu Border जो है बंद है।
हम्म, जी। जी।
इसलिए तो कोर्ट का ये कहना था क्योंकि सेंट्रल मिनिस्टर्स ने और पॉलिटिकल फार्मर लीडर्स ने बात करी है, दोनों लीडर्स है, पॉलिटिकल लोग होने के इन्वॉल्वमेंट होने के कारण आपस में ट्रस्ट नहीं क्रिएट बंद होता, तो इसलिए एक एमिनेंट पर्सन की कमेटी बनाई जानी चाहिए ताकि वो आपस में दोनों दोनों लोगों से बातचीत करके इसका कोई ना कोई रास्ता निकाला जाए।
जी। जी। ये एमिनेंट जो हैं, ये एमिनेंट वर्ड जो आया, और जिस तरह से आपने कहा कि बख्तर, क्योंकि Supreme Court में एसजी तुषार मेहता ने कहा, जब Supreme Court ने सवाल किया कि आपको जाने देने में क्या आपत्ति है, तो उन्होंने भी कहा कि जाने देने में आपत्ति नहीं, लेकिन 500 से ज्यादा ट्रैक्टर ट्रालियां जो मॉडिफाइड हैं, उनको वर्ड यूज किया कि बख्तर बंद टाइप उनको बनाया गया है।
ऐसे है, इसीलिए क्योंकि अदरवाइज तो दिल्ली का रास्ता खुला है, कोई भी दिल्ली जा सकता है, रेलवे के थ्रू भी जा सकता है, बसेस के थ्रू भी जा सकता है, अदरवाइज भी व्हीकल्स यूज करके जा सकता है। जो रास्ता बंद किया गया था यही था भी ट्रैक्टर ट्रॉलीज मॉडिफाइड वर्जन्स जो उनके है, जैसे कोर्ट के नोटिस में भी लाया गया है, तो वो एक लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति क्रिएट करने वाली थी, क्योंकि पहले भी दिल्ली बॉर्डर्स पे इतनी देर रही है, दो साल के लगभग, तो इसलिए ये था कि फिर दोबारा वो स्थिति हरियाणा के अंदर ना क्रिएट हो, इसलिए Shambhu Border पे रोक लगाई गई थी।
जी।
तो इसलिए कोर्ट में लाया गया भी हमें बातचीत करके इस चीज़ों का रास्ता निकालने में कोई स्टेट्स गवर्नमेंट की कोई जो है कोई ऑब्जेक्शन नहीं है, इवन सेंट्रल गवर्नमेंट को भी ऑब्जेक्शन नहीं है। तो क्योंकि फिर कोर्ट ने कहा कि पहले पॉलिटिकल लोग बात करते रहे, इसलिए एमिनेंट पर्सन क्योंकि पॉलिटिकल लोगों की या इवन ऑफिसर्स की कमेटी दोबारा भी बनाएंगे तो फिर आपस में ट्रस्ट क्रिएट नहीं होगा, तो इसलिए वो रिजॉल्व कर सके ना कर सके, कोई प्रॉपर रास्ता निकाल पाए या ना निकाल पाए। इसलिए कोर्ट का व्यू था भी एमिनेंट पर्सन्स की एक कमेटी बनाए ताकि वो बातचीत करके कोई ना कोई रास्ता निकाले।
एक हफ्ते में कहा है जी,
एक हफ्ते में कहा है और दोनों इवन पंजाब गवर्नमेंट को भी हरियाणा गवर्नमेंट दोनों को कहा है कि वो नाम सजेस्ट करें एमिनेंट पर्सन के, जिसके बेस पे अल्टीमेटली कमेटी को Supreme Court बनाएगी और उसके बेस पे जो भी है कोई ना कोई रास्ता निकाला जाएगा भी, तो जो है मैटर एमिकेबली सेटल करी जाए। और तब तक उन्होंने कहा जब तक नहीं फैसला होता तो तब तक के लिए अभी नेक्स्ट वीक तक जब तक एमिनेंट पर्सन के नाम देके कमेटी ने बनना है, उन्होंने कहा अभी यथास्थिति अभी मेंटेन रखी जाएगी, अभी नहीं खुलेगा क्योंकि स्टेटस को जो भी स्थिति है उन्होंने कहा भी तब तक के लिए मेंटेन रखेंगे जब तक Supreme Court उसका आगे सुन के एमिनेंट कमेटी से रिपोर्ट लेके एमिनेंट पर्सन की कमेटी से उसके बारे में फाइनल डिसीजन नहीं लेती है।
यानी कि Shambhu Border अभी नहीं खुलेगा। तो जो ये भी कहा है कि Supreme Court ने कि हरियाणा पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट को वो नाम दिए जाएं कि कौन कौन होगा
हाँ, क्योंकि एमिनेंट पर्सन के नाम देने हैं, कमेटी बनेगी, तो इसीलिए उन्होंने कहा है भी यथास्थिति रखने के लिए तभी कहा है भी वो कमेटी कोई ना कोई प्रॉपर जो है दोनों पार्टियों से बातचीत करके कोई ना कोई रास्ता निकालेगी कि ये सारी चीज़ें जो है एमिकेबली सेटलमेंट करने के लिए कोई रास्ता निकाला जाए। क्लैश से चाहे वो बॉर्डर यहाँ बंद करते हैं या फिर दोबारा जाके दिल्ली में रोक के बंद कर लेते हैं या किसी और जगह भी है, तो वो प्रॉपर सोल्यूशन नहीं है। लॉ एंड ऑर्डर की स्थिति तो किसी ना किसी जगह फिर क्रिएट होगी यदि इतने लोग इकट्ठे होंगे और प्रॉपर अदरवाइज जाने आने में कोई प्रॉब्लम नहीं है, लेकिन इतने ट्रैक्टर ट्रॉली या उसकी मॉडिफाइड वर्जन्स जो इस तरह की होगी तो वो जहाँ पे भी बैठेंगे तो वो प्रॉब्लम क्रिएट होगी, वहाँ के एरिया के लिए सारा एक्टिविटीज़ बंद हो जाती है। तो इसलिए ये था भी एमिकेबली रास्ता निकाला जाए तक है।
निकालने के लिए। कितने कमेटी मेंबर्स होंगे?
ये अभी कोर्ट्स अल्टीमेटली डिसाइड करेगी दोनों स्टेटों से नाम लेने के बाद जो भी फैसला करती है उसके बेसिस पे फैसला होगा।
बहुत बहुत शुक्रिया सर। तो ये थे हरियाणा के एडवोकेट जनरल बलदेव राज महाजन। और एक बात साफ है कि पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट ने कहा था कि Shambhu Border खोला जाए, लेकिन Supreme Court में जो सुनवाई हुई है उसमें कहा कि यथास्थिति को स्टेटस, यानी कि जिस तरह से बॉर्डर है वैसे ही रहेगा, यानी कि बॉर्डर अभी नहीं खुलेगा। कमेटी एक एमिनेंट पर्सनैलिटी की कमेटी बनेगी, वो नाम आएंगे पंजाब हरियाणा हाई कोर्ट में, उसके बाद ही पता लगेगा कि आखिर स्थिति Shambhu Border खुलेगा या आगे ये केस किस तरह से चलेगा। वीडियो जर्नलिस्ट संदीप के साथ उमेश शर्मा, News18 चंडीगढ़।